Welcome दोस्तों, मैं अंकुर पाठक स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel Jadibutistore पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी जड़ी बूटी के बारे में जिसका शायद आपने नाम ज़रूर सुना हो और जिसकी अवेलेबिलिटी ऑल अक्रॉस India है। चिरायते का प्रयोग काढ़े के रूप में, तेल के रूप में और पाउडर के रूप में प्रयोग किया जाता है। विभिन्न बीमारियों में ये अचूक रामबाण के समान काम करता है। तो आइए अब देखते हैं कि चिरायता से आपको कौन-कौन से फ़ायदे हो सकते हैं या फिर ये आपके लिए किस तरीके से महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मुहासों के लिए। मुहासों के लिए इसका उपयोग बहुत ही साधारण है। आपको चिरायते का पाउडर लेना है और उस पाउडर को आपको गुलाब जल के साथ घोलकर एक लेप जैसा तैयार कर लेना है और उसको आप अपने चेहरे पर एक फेस पैक की तरह लगाएं। 30 मिनट तक उसे चेहरे पर लगा रहने दें और उसके बाद उसे सादे पानी से धो दें। चिरायते का अगला फ़ायदा उन लोगों के लिए है जो दमा रोग से ग्रसित हैं या जो खांसी से सफ़र कर रहे हैं या जिनको कफ है। इसके लिए आपको सिंपल तरीके से चिरायता लेना है। 20 ग्राम के करीब आप चिरायता लें, उसको 200 एम एल पानी में डालें और धीमी आंच पर उसे पकाएं। तकरीबन 10 मिनट के अंदर आप उसे उतार लें। जब पानी थोड़ा सा कम हो जाए फिर उसके बाद उसे छान कर आप वो पेय लें और उसे ठंडा कर कर घुट घुट कर कर पिएं। इस तरीके से बना हुआ काढ़ा आपके खांसी, दमा और कफ के लिए काफ़ी गुणकारी है और धीरे धीरे आपको इससे निजात दिलाएगा। इसका प्रयोग दिन में 2 बार और 4 से 5 दिनों तक के लिए किया जाता है। चिरायते का अगला फ़ायदा जोड़ों के दर्द वालों के लिए है। बढ़ती उम्र में गठिया, बाय, साइटिका ये तरीके के दर्द आदमी को घेर लेते हैं। कई बार चलना तक मुश्किल हो जाता है। तो उस दशा में आपको क्या करना है, चिरायते के तेल का प्रयोग करना है। चिरायते का तेल बनाने के लिए विधि बहुत आसान है। आप 100 ग्राम तिल का तेल लें और उसमें 30 ग्राम के करीब चिरायता डालें और जिसको मध्यम आंच पे 10 मिनट तक के लिए पकाएं। ये तेल पकाने के बाद आप इसे छान लें और उस तेल को अपने पास रखें। ठंडा करने के बाद जब ये तेल ठंडा हो जाए फिर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। आप इसे जहाँ पर आपके दर्द है, चाहे वो घुटने हो, एड़ियाँ हो, पीठ हो, कंधे हो, आप वहाँ पर ये तेल लगाएं और उसकी मालिश करें। उसके बाद उस अंग को ढक कर रखें। आपको जोड़ों के दर्द में और इस तरह के किसी भी शरीर में होने वाले दर्द में आपको फ़ायदा मिलेगा। आधुनिक युग में जो एक बड़ी समस्या है वो है I B S, irritable bowel syndrome. Ayurveda में जिसे संग्रहणी के नाम से पुकारा जाता है। यह रोग पेट से रिलेटेड किसी भी किस्म का हो सकता है। अगर आपको constipation अर्थात कब्ज़ है या फिर आपको लूज मोशन अर्थात दस्त रहते हैं या फिर आपके पेट में मरोड़ उठते हैं, ये सारे इरिटेबल बाउल सिंड्रोम संग्रहणी के लक्षण हैं। इसके लिए भी आपको चिरायते के काढ़े का प्रयोग करना चाहिए जो काफ़ी गुणकारी है। इसको आप एक हफ्ता से लेकर दस दिन तक इस काढ़े का प्रयोग कर सकते हैं। जो आपको विधि बताई गई है आप उसका प्रयोग करें और दिन में 20 एम एल तक आप इसका सेवन कर सकते हैं। पाचन के साथ ही जुड़ा एक और बड़ा रोग है जो आजकल काफ़ी व्याप्त है और जो है अल्सर। फूड पाइप में या आमाशय में अंदर की तरफ जख्म हो जाते हैं जिसके कारण काफ़ी एसिडिटी बनती है। इसके लिए भी चिरायते का काढ़ा काफ़ी उपयोगी है और आप जैसा आपको पीछे बताया गया है आप इसका उपयोग सात दिन से लेकर दस दिन तक कर सकते हैं। बीस एम एल की मात्रा में दिन में आपको एक बार लेना है जो अल्सर में आपको राहत दिलाता है। इसके अलावा भी अनेक लाभ हैं जो अगर आप जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। और जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि दो ऐसे लोग हैं जिनको चिरायते का प्रयोग नहीं करना है, जिनके लिए वो चिरायता समस्या बन सकता है। तो पहले तो वो लोग जिनकी कमर में दर्द रहता है, अगर आप उस चिरायते का प्रयोग आवश्यकता से अधिक करते हैं तो आपकी कमर में दर्द होना शुरू हो जाएगा। आप ये समझ लीजिए कि इस अर्थात आप चिरायते का प्रयोग आवश्यकता से अधिक कर रहे हैं। और दूसरे वो लोग जिनकी बॉडी में शुगर लेवल पहले से ही कम है, अगर वो चिरायते का प्रयोग करते हैं तो जैसा मैंने बताया चिरायते की एक फंक्शन है कि वो आपकी बॉडी में इंसुलिन को कंट्रोल करता है। मीन्स कि वो आपकी बॉडी में इंसुलिन उतना ही प्रोड्यूस करेगा जितना आपकी बॉडी को रिक्वायरमेंट है, लेकिन आपकी बॉडी में पहले से ही शुगर का लेवल कम है और उसके बाद अगर आप चिरायते का सेवन करते हैं तो आपकी शुगर और नीचे जा सकती है। या अगर आप इसका प्रयोग करना चाहते हैं तो प्रयोग करने से पहले किसी चिकित्सक की परामर्श अवश्य लें। दोस्तों, ये थे चिरायते के कुछ वो फ़ायदे जो हमने आपको बताए। चिरायते के अनेक फ़ायदे हैं और जैसा हमने शुरू में आपको बोला कि ये सर से लेके पाँव तक आपके हर रोग में कहीं ना कहीं गुणकारी है, आपके लिए बहुत काम की चीज़ है, आसानी से मिल जाने वाली भी है। तो इसलिए अगर आप चिरायते के और भी गुण जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताएं। हम एक आगे और वीडियो लेके आएंगे जिसमें हम आपको डिटेल में बताएंगे कि और किन कौन से ऐसे रोग हैं जिसमें आप चिरायते का प्रयोग कर सकते हैं, वो आपके लिए लाभप्रद होगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ ये लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आगे ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।